गुड मॉर्निंग मैं SAJJAD ANSARI आपका इस चैनल में स्वागत करता हूँ। आज है संजय यादव का कमेंट का जवाब। ये कहते हैं डीएक्सन का प्रोडक्ट एक साल छः महीने यूज़ किया बीपी के लिए। दस आर जी, दस जी एल, स्पायरुलिना दस। मोरेंजी खाने के बाद हो गया डायबिटीज़। वाह जी वाह, शाबाश। आप कहेंगे शाबाशी क्यों दे रहे हैं? क्योंकि मैं ये आपको बताना चाहता हूँ, ये जिसको <coughs> डायबिटीज़ नहीं हुआ है, ओके, जिसको नहीं हुआ है उनको आप इतने ही दिन यही चीज़ें खिलाइए आप। अगर उसको डायबिटीज़ हो जाता है तब आपकी बात सच होगी। मतलब कि आर जी जी एल दस दस, स्पायरुलिना दस, मोरेंजी जूस, ये सब खाने के बाद अगर किसी को होता है तो इसका मतलब है कि ये डीएक्सन के प्रोडक्ट बेकार है, अब लोगों को बीमार कर रही है। आप पहले ट्राई करके देखना, मगर उनको खिलाना जो बिल्कुल स्वस्थ हो, तंदुरुस्त हो, अब वो मज़े से खाएगा। चलो मेरे को कोई कुछ नहीं हुआ है, मुझे दे दो, मैं खाता हूँ। और एक साल छः महीने ही नहीं बल्कि एक साल खिलाओ मुझे, भेज दो सारी चीज़ें, मैं खाता हूँ। या आपके इलाके में कोई भी माताएँ हैं, बूढ़ी बुज़ुर्ग हैं, है ना, गरीब आदमी है, उनको दो कि देखो ये प्रोडक्ट में बहुत लाभ, बहुत फ़ायदे हैं, इसके खाओगे तंदुरुस्ती मिलेगी, बीमारियों से बचे रहोगे। तो वो इंसान कहेगा यार बड़ी अच्छी बात है। वो कहेगा मेरे पास पैसे नहीं, मैं आप कहना कि मैं फ्री में दूंगा, आप खाओ, एक साल खाना, मगर उससे पहले नहीं छोड़ना, और एक साल के बाद मैं दूंगा भी नहीं, बस एक साल के लिए दे रहा हूँ। आप उनको देना। अगर वो हो जाता है डायबिटीज़ मरीज़ <coughs> शुगर वाले, तब मैं आपकी बात यकीन कर लूँगा। ओके, ये तो आपके कमेंट का जवाब है। आगे आपने क्या गलती की वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे फर्स्ट में आपने इसको दवा समझ के खाया होगा, आप कहेंगे हाँ यस, और हमें जिसने दिया उसने दवा कह के ही दिया है। ये गलती आपने की। दूसरी गलती आपने ये की कि आप जब अपने बीपी के लिए दवाई ले रहे थे तो आपको इंग्लिश दवाई भी साथ में लेना चाहिए और अपना चेकअप बीपी का, शुगर का, यह हर महीने आपको कराना चाहिए। किसी को अगर नहीं है शुगर तो भी चेक कराएं। इससे क्या पता चलता है हमारा शुगर लेवल नीचे डाउन हो रहा है या अप हो रहा है, यानी कम हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है। अगर कम हो रहा है तो भी आपको समस्याएं, प्रॉब्लम आएंगी। अगर शुगर लेवल जो लिमिट होता है उससे अगर ऊपर आ रहा है तो भी प्रॉब्लम आएंगी। तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं शुगर की। ये जितनी भी तरह की बीमारियां आती हैं पेट की खराबी की वजह से, और आपने खूब दबा के आर जी जी एल ये सब चीज़ें खाया <coughs> और ऊपर से वो खाना भी खाया जिससे कि आपका पेट ख़राब हो गया, पेट ख़राब कर दिया, परहेज नहीं किया, ओके। या फिर आपको डायबिटीज़ पहले होगा और आपने ध्यान नहीं दिया, और जब वो इंसान डायबिटीज़ शुगर वाला जब आर जी जी एल खाता है या बीपी वाला ये सब चीज़ें खाता है तो इसका काम करने का तरीका पहले क्या होता है? तरीका ये होता है कि आपके अप डाउन करेगा, मतलब कोई भी तब, तब बीमारियों समस्या में आप खा रहे हैं तो आपकी समस्या कभी बढ़ा देंगे, कभी घटा देंगे, इस तरीके शुगर लेवल बहुत तेज़ कर देगा ये, कभी बहुत नीचे कर देगा। तो बहुत तेज़ कर देगा तो डॉक्टर पास दिखाओगे यार शुगर, आपको तो शुगर बहुत ज़्यादा है। हालाँकि शुगर बहुत ज़्यादा दिखा रहा है, मगर बहुत ज़्यादा शुगर होने के बाद जो परेशानियाँ आती हैं वो आपको नहीं आ रही होगी। आप यकीन, आप अंदाज़ा करो, आपको या आ, आ नहीं होगा। मतलब फिर क्या होगा, ये काम ऐसे करता है, किसी भी बीमार बॉडी से बीमारियों को निकालना होता है तो कभी नीचे कभी हाई, बीपी हाई कभी लो, ये कुछ दिन तक चलता है, हमेशा नहीं चलता है, फिर नॉर्मल धीरे धीरे नॉर्मल हो जाता है। और आपका जब हाई हुआ होगा शुगर, क्योंकि शुगर के पेशेंट आप ऑलरेडी ऑलरेडी पहले से होंगे, मगर आपको पता नहीं चला। जब आपने इसको यूज़ किया और बढ़ गया, डॉक्टर के पास आप गए भी होंगे तो उसने देखा होगा आपको आप तो शुगर मरीज़ हैं, मतलब मरीज़ बना दिया उसने, हालांकि आपको कोई तकलीफ़ नहीं है। शुगर मुझे भी है, सब कुछ शुगर है, शुगर नहीं होगा तो इंसान ज़िंदा ही नहीं रहेगा। पर यह है कि किसी का ज़्यादा किसी का कम होता है, और किसी का पेनक्रियाज काम करता है वो शुगर अपने आप मैनेज करता रहता है, और किसी का पेनक्रियाज काम नहीं करता तो शुगर लेवल उसका बढ़ता जाता है और उसको बाहर से फिर लेना पड़ता है, क्या है, इंसुलिन या टैबलेट, ताकि वो बाहर से उसकी बॉडी तो नहीं बना पा रही है, इसीलिए। तो मेरा मकसद कहने का ये है कि आप पहले से ही बीमार होंगे, इसीलिए आपका ऐसा हुआ, या होने वाले होंगे, क्योंकि डीएक्सन के प्रोडक्ट आर जी जी एल जो आप खा रहे हो, दस आर जी दस जी एल, पहले तो आपकी बातों में मुझे यकीन नहीं है। अगर आपने हकीकत में अगर आपने लिया है तो बीमारियों को जब निकालता है ना, जो बीमारियां बहुत सालों से आपको पता ही नहीं है और ना डॉक्टर ने इसको पता कर पाया है, मगर ये आर जी जी एल मशरूम पता कर लेता है। पता करने के बाद उसको बाहर भी करता है। जब बाहर करता है तो आपको दिखता है कि अच्छा ये बीमारी मुझे हुआ है, मतलब ये पहले हमारे सर में दर्द होता नहीं था, अब दर्द होने लगा, इसका वजह क्या है? नहीं, पहले आपके सर में प्रॉब्लम होंगे, आप ध्यान नहीं देते होंगे। कभी कभी दर्द होता था, झटका मारता था, कभी चक्कर आने लग जाता था, आप अनदेखी कर देते होंगे। मगर वो क्यों होता था? क्योंकि आपके दिमाग में, आपके ब्रेन में जो बहुत सारी नसें होती हैं बारीक, वो एक एक करके वो ब्लॉक होता है, मतलब ऑक्सीजन ब्लड नहीं पहुंचता है तो वो धीरे धीरे ब्लॉक होता है, जाम होने लग जाता है। एक दिन तेज़ दर्द होता है, क्यों दर्द होता है? उसको मिल नहीं रहा है वो ब्लड ऑक्सीजन। तो आपको अब पता चला कि हमें ये प्रॉब्लम हो रही है, हालांकि बहुत दिनों से हो रहे हैं वो। इसी तरीके से बहुत सारे लोग हार्ट के प्रॉब्लम में होते हैं, मगर शुरू में जो होते हैं लोगों को एक परसेंट दो परसेंट वो एहसास नहीं होता, वो चलती रहती गाड़ी। जब एट्टी परसेंट ब्लॉक्स होने लग जाता है हार्ट का, तब जाके उनको पता चलता है, फिर वो इलाज करता है, तब तक तो बहुत देर हो जाती है। इसलिए हम डीएक्सन के प्रोडक्ट बताते हैं कि आप पहले ही से खाओ, क्यों भाई? ताकि ये छोटी मोटी जो प्रॉब्लम आ रही होती है वो उसको रोक देती है, और रोकने के साथ साथ में बड़ी बीमारियों को भी आने नहीं देती। ये है इसका डी डी एक्स मशरूम का लाभ। और ये मेडिसिन नहीं है, मेडिसिन तो सिर्फ उसको देते हैं जो बीमार होते हैं, ये तो स्वस्थ भी खाता है, बीमार भी, और हर यानी बच्चे बूढ़े जवान हर कोई खा सकता है। तो किसी को भी डीएक्सन के प्रोडक्ट मेडिसिन कह के मत दें, दवाई दे के ना दें, बल्कि दवाई अपना करो अलग से और इसको सपोर्ट के लिए खाओ। सपोर्ट के लिए जब खाओगे तो सपोर्ट देते देते एक दिन जिसका आप सपोर्ट कर रहे हो वो ख़त्म हो जाएगा, फिर आपको सपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और एक आदमी सपोर्ट ये इलाज तो कर रहा है मगर उसको सपोर्ट नहीं मिल रहा है। मिसाल तौर पे रास्ते में चल रहा है एक इंसान और चल और मतलब कभी इधर झुक जा रहा है, कभी उधर झुक जा रहा है, कोई सपोर्ट देने वाला नहीं है। तो क्या किया, दो बंदे या एक बंदा आया कि बाबा आपको रोड पार कर दूँ, आप तो इधर उधर जा रहे हो, गिर सकते हो, आप कभी इधर लचक जाते हो, झुक जाते हो, कभी उधर झुक जाते हो। तो वो कहता है बेटा ठीक है मुझे सपोर्ट कर दो, मैं थोड़ा उधर आगे पहुंचा दूँ, मैं पहुंच जाऊँगा। तो वो आपने सपोर्ट दिया, रोड पार करा दिया, यहाँ तक घर भी पहुँचा दिया, सुरक्षित पहुँच गया। अगर वो नहीं अगर सपोर्ट करते तो बीच में ही एक्सीडेंट हो जाता, इस दुनिया से चला जाता। यही हमारा डीएक्सन का प्रोडक्ट है जो आपकी बीमारी में ये सपोर्ट करता है आराम आराम से, और आपकी मंजिल पार कर देता है, मतलब आपकी बुढ़ापे तक आपको ले जाता है, आपको तकलीफ नहीं होती। और इंग्लिश दवाइयाँ ऐसी है जो रेगुलर खाने से आपको फिर अलग साइड इफ़ेक्ट होता है, फिर उनकी बीमारी का इलाज करोगे, फिर वो भी लंबे टाइम तक खाओगे, फिर उसकी भी अलग साइड इफ़ेक्ट होगा। यानी एक बीमारी के साथ एक बीमारी फ्री आता है। आप तो सोच रहे हो हम इस बीमारी इसको खा के हमें आराम मिल रहा है, आराम मिल रहा है, मगर आराम के साथ एक हराम वाली चीज़ भी ला रहा है, मतलब परेशान करने वाली चीज़, क्या साइड इफ़ेक्ट। उस साइड इफ़ेक्ट का ये रिजल्ट निकलेगा कि दूसरी बीमारी होगी। दूसरी, पहले एक का इलाज करा रहे थे, उसमें आराम मिल रहा था, उसके वजह से दूसरी आ गई, दूसरे का भी इलाज कराओगे, अभी अब दो बीमारी का इलाज चल रहा है। अब दो के बाद चलते चलते आपका फिर इसका भी साइड इफेक्ट होगा तो तीसरी आ जाएगी, तीसरे की साइड इफेक्ट होगा चौथी आ जाएगी, यानी बीमारियों का भंडार ये आना लाना शुरू कर देता है। तो करना क्या चाहिए भाई, यही तो मैं बता रहा हूँ कि जब आप इलाज शुरू कर दो तो डीएक्सन के प्रोडक्ट को सपोर्ट लेके करो। इससे क्या होगा, दूसरी जो एक के साथ फ्री आ रहा है इंग्लिश मेडिसिन से, ये नहीं आने देगा, ये एक पे ही रोक देगा, ओके, साइड इफेक्ट को रोक देगा। अब आगे ये ये फिर धीरे धीरे उन बीमारियों को तो दवा दवाई और ये DXN Product साथ मिला के जब खाओगे तो धीरे धीरे नॉर्मल करता चला जाएगा, दवाइयों का ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी आपको, ओके। आप सीधे साधे खड़े हो, कोई दिक्कत नहीं है, तो कोई आपको क्यों सपोर्ट देगा, आप क्यों सपोर्ट लेंगे, नहीं लेंगे। इसी तरीके से आपकी बॉडी धीरे धीरे ओके तंदुरुस्त हो जाएंगे तो आपको सपोर्ट के लिए मतलब इंग्लिश दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से ये छुड़ाती है। अब ये भाई साहब है हमारे संजय यादव जी, ये कहते हैं दस आर जी दस जी एल और बीपी के लिए खाया। बीपी कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, बीपी के लिए तो बस आप सुबह सुबह एक घंटा दौड़ लिया करो पार्कों में, रोडों में, देखो तुम्हारी बीपी की ओके। और बीपी नमक और चीनी का मात्रा ज़्यादा खाने से और एक्सरसाइज ना करने की वजह से ये बीपी की शिकायत होती है। बहुत ज़्यादा सुस्त काहिल होते हैं, सोए रहते हैं, मेहनत नहीं करते, उनको बीपी का प्रॉब्लम आने लग जाती है। अगर वो दौड़ने लग जाए बीपी अपने आप ख़त्म। तो दस आर जी दस जी एल खा के बंदा ने एक्सरसाइज नहीं किया है ना, और उसके बाद आ गया उसको डायबिटीज़। इससे पता चल रहा है कि ये बंदा हमेशा सुस्त होगा, मेहनत नहीं करता होगा, बस इन्हीं के ज़रिए से सोच रहा होगा ये हमारी बॉडी तंदुरुस्त है, नहीं, ऑक्सीजन भी ज़रूरी है। DXN Product लेने के साथ ऑक्सीजन भी ज़रूरी है, दौड़ना भी ज़रूरी है, खाने में परहेज करना भी ज़रूरी है। ये सब चीज़ें होने के बाद तब आपको इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। और हर बीमारी का इलाज कराने के साथ साथ में DXN Product इस्तेमाल करके ही आप हंड्रेड परसेंट रिजल्ट पा सकते हो। मिसाल तौर पर किसी की लीवर की प्रॉब्लम, उसको आर जी जी एल स्पाइरनॉन नोनी जूस वगैरह वगैरह दिया गया, और उसने दवाई अपनी मर्ज़ी से छोड़ दिया, किसका? मेडिसिन। तो सोचा कि ये डीएक्सन का हम खा रहे हैं, इससे इससे सही हो जाएँगे। तो आपको पता है ना, आयुर्वेदिक फूड सप्लीमेंट पिचासी परसेंट काम करती है, पंद्रह percent medicine, allopathic medicine, homeopathic medicine से मदद लेनी पड़ती है। और इसने पिचासी परसेंट वाला तो लेने लगा, पंद्रह परसेंट वाला नहीं लिया। कुछ महीने खाए, पिचासी परसेंट बंदा ठीक हो गया, किसी डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने बोला कि आप ये सब छोड़ दो खाना, हम जो दे रहे हैं ये खाओ। तो उसने जो दिया मेडिसिन, उससे वो पंद्रह परसेंट जो बचा हुआ था उससे कवर हो गया, तंदुरुस्त। उसके बाद उस बंदे ने कहा हमने छोड़ दिया, क्या डीएक्सन क्यों, हम तंदुरुस्त हो गए, डॉक्टर ने हमें मना कर दिया था। क्या ठीक है, मैंने कहा दवाई लेने के साथ साथ में इसको आप लेते थे? तो कह रहे नहीं। तो कहा यही तो गलती की। तो बाद में उसने ले लिया पंद्रह परसेंट और इधर से पचास परसेंट का टोटल हो गया था, ओके फुल, तो हंड्रेड परसेंट हो गया। तो ये कहते हैं अगर शुरू में ही अगर साथ चलाओ तो जल्दी सही, नहीं तो डीएक्सन के प्रोडक्ट छोड़ने के बाद जाके अंग्रेजी दवाई कराता है तब भी उनको आराम मिल जाता है। मगर वो सोचता है डीएक्सन से नहीं मिला, हमें उस डॉक्टर ने जो दवाई दिया है, इंग्लिश दवाई है, हम एलोपैथिक दवाई, उससे मिला। तो इसकी सोचना भूल है। आप वही दवाई खाते रहो जरा, चार पाँच छः महीने खाओ, देखो तीन चार बीमारी और ले आएँगे। मगर ये डीएक्सन का पूरी उम्र खाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमारा मकसद समझाने का ये है कि डीएक्सन के प्रोडक्ट को फूड सप्लीमेंट समझ के खाना, दवा समझ के नहीं। अगर बीमारी है तो अपना इलाज कराने के साथ इसको सपोर्ट के लिए खाना, ओके। और रह गई बात एक साल खाओ छः महीने खाओ, इसका कोई लिमिट नहीं है, जब जी चाहे खाओ, जब जी चाहे छोड़ दो, मगर पूरी ज़िंदगी आपको स्वस्थ ज़िंदगी जीना है, पूरी ज़िंदगी खाओ। जब आपको बीमार होने का मन है तो आर जी जी एल के प्रोडक्ट, मशरूम, ये सब चीज़ों को छोड़ दो, फिर आप धीरे धीरे बीमार होने लग जाओगे। कैसे भाई? भाई आपका हवा तो हिमालय पहाड़ से आएगा नहीं, ऑक्सीजन वाली शुद्ध वाली, आपका खाना ऑर्गेनिक प्योर नेचुरल तो होगा नहीं, पानी आपका एक नंबर प्योर तो होगा नहीं, है ना। जब ये सब होगा नहीं तो आपका सेल्स डैमेज होगा, बीमार होगा, फिर वो अंग बीमार होगा, वो अंग बीमार होने के बाद फिर एक्सरे में आएंगे कि आप बीमार हो गए हो। एक्सरे में रिपोर्ट कब मिलता है? जब 80 परसेंट वो अंग बीमार हो जाता है। मगर हमारा डीएक्सन का प्रोडक्ट एक परसेंट पे ही वो इलाज कर देता है। कैसे? अगर एक परसेंट सेल्स के अंदर टॉक्सिन आया तो आर जी जी एल उसे भी ख़त्म कर देती, एट्टी परसेंट तक आने नहीं देंगे। जब आने नहीं देंगे तो बीमारी का रूप निकले निकलेगा ही नहीं। जब बीमारी का रूप निकलेगा नहीं फिर टेस्ट में वो दिखाई देगा नहीं। तो इस तरीके से आप इसे सपोर्ट के लिए खाओ, बीमारियों से बचने के लिए खाओ। और अगर डीएक्सन में बिजनेस करना चाहते हैं, पैसे कमाना चाहते हैं, तो इसमें इसमें भी ये ऑप्शन है कि DXN product खा के हम साथ साथ में हेल्दी भी रहें और साथ में हम वेल्थ भी प्राप्त करें, पैसे भी। तो इसका भी इसके अंदर रास्ता है। अब बहुत पैसे हैं, आपको जो खाया आपने, जो चीज़ जो आपको लाभ मिला वही आप लोगों को बताना। जितना ज़्यादा लोगों को बताएंगे उतना ही ज़्यादा वो आपका सामान खरीदेगा, DXN product खरीदेगा। अगर उसके अंदर भी है पैसा कमाने का लालच तो उनको बताओ कि मैं मार्केटिंग प्लान ये है इस तरीके से और आपको ऐसे काम करना है जैसे मैं कर रहा हूँ, तो आपको पैसा भी मिलेगा। नहीं कमाना चाहते हो तो सिर्फ प्रोडक्ट खाओ, ऐश करो, बस बस इतना सा है। अगर आप डीएक्सन में आना चाहते हैं, पैसे कमाना चाहते हैं तो आपका welcome है। मेरा व्हाट्सअप नंबर ये आप जो देख रहे हैं ये है, इस व्हाट्सअप नंबर को आप अपने मोबाइल से मैसेज करके भेजिए कि मुझे आपके साथ बिजनेस करना जुड़ना है और मैं डीएक्सन का कहीं भी किसी से जुड़ा हुआ नहीं हूँ और एक ही आईडी मुझे लाइफ में लगाना है, बार बार आईडी कहीं नहीं लगाना। ऐसा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि एक ही आईडी लाइफ में लगता है मियाँ बीवी के, एक ही, चाहे मियाँ के लगा लो चाहे बीवी के लगा लो, पति पत्नी की एक ही लगती है। अगर आपने गलती से दूसरी लगा ली तो फिर वो कंपनी वाले दूसरी वाली आईडी को कैंसिल कर देंगे, इसलिए एक ही आईडी रहनी चाहिए। थैंक यू, शुक्रिया। मुझे उम्मीद है आपने हमारी बात सुन लिया होगा, समझ भी गए होंगे। इसी तरीके से कमेंट करते रहिए। शुक्रिया।